हलो एवरीवन आयम यूर होस्ट प्रदीप यादव फ्रम एग्रियंस अगर्डमी धेरादून एंड बैक विडियो आज से हम यहाँ पर एक कोर्स चार्ट कर रहे है आईवी प्याइस एफो एक्जाम के लिए तो अब से हम जो भी यहाँ पर वीडियो प्लोट करेंगे वह फुली आपकी आईवी प्याइस एफो एक्जाम ओरेंटिट होगी और कम्प्लीट पैकेज आपको प्रवाइड प्री एक्जाम में हम यहाँ पर कवर करेंगे क्वांट और रिजनिंग और मेंस में हमार अग्रिकल्चर आता है तो हम continuous इसके उपर वीड़ अप्लोड करते लेंगे मेंस एक्जाम के लिए ताकि आपको एक ही चैनल पर एक ही प्लेटफॉर्म पर आपको हर तरह के subject available हो पाएं तो हमारों इस बार का target है वो है IVPS AFO 2020 अब यहाँ पर प्री एक्जाम के लिए preparation स्टार्ट करने का reason में रखिया है वो मैं आपको बता देता हूँ IVPS AFO पिछले कुछ सालों से continuous अपना exam का pattern change कर रहा है ताकि वो एक अच्छा competition का level set कर सके ठीक है competition को यह कहें tough कर सके जब पहली बार इसमें pre mains हुआ तो उस समय pre के exam में English reasoning को मैत रखा किया था और mains में था सिर्फ agriculture तो pre exam में जो timing थी वो थी 2 hours 2 गंटे के लिए और वो time open था आप कभी भी किसी भी section में jump कर सकते थे उसके अगले साल उन्होंने pre exam को again थोड़ा pattern change किया उन्होंने timing सेम 2 गंटे थी लेकिन उन्होंने उस 2 गंटे को divide किया 40 plus 40 plus 40 minutes के ratio में यानि हर एक subject को 40-40 minutes दिये गए थे अब आप यहां पर दूसरे section में jump नहीं कर सकते थे आपको एक बार में पूरे 40 minutes दे के ही subject complete करना होता था अगर हम इस साल की बात करें यानि कि 2019 में जो भी आपका pre होने वाला है अगर हम इस साल की बात करें तो जहां तक मुझे लगता है जो मेरा experience है इस बार मुझे लग रहा है कि आपका pre exam में वो एक गंटे कोने वाला है ठीक है और अगर आपका exam एक गंटे को हुआ तो number of questions भी कम होंगे 150 से 100 questions 35 for reasoning, 35 for quant और 30 for English तो इस case में अब थोड़ा सा यहां पर level set होगा exam के लिए एक competition है वो थोड़ा tough होगा उन students के लिए जो math background से नहीं है उनको थोड़ा compete करना पड़े है बाकिए students है जो already preparation start कर चुके है तो ऐसा शोर नहीं है लेकिन अगर ऐसा हुआ कि आपका pre exam एक गंटे को हुआ तो आप उसमें हमको अपनी पूरी strategy चेंज करने पड़ेगी number of questions का selection चेंज करना पड़ेगा और हमारी पूरी तयार है वो अच्छे तरीक से start करने पड़ेगी तो उसके लिए हमारी strategy क्या होगी हम उसके बारे बात करें के बाद में notification लीज होने के बाद अगर वो exam में गंटे को हुआ तो otherwise हमारी तयारी वैसी चल रही है जैसे हम लोग कर रहे थे on the basis of two hours of exam तो हम लोग तयारी उसी साब से start करते है फिलाल हम start करते है आज का हमारा कौंट का पहला lecture जो की deliver किया हुआ है रावल जमोली सरके तरू जो हमारी देरदून बांच में कौंट के faculty है तो चली start करते है आज का मारा lecture कौंट का फर्स lecture अगर में अगर में एडिसन की अगर बात करता है तो एडिसन में बहतों लगता है कि बहुत सिंपल जबकि अगर मैं तुम्हें एक जोंक से लाग पुछ हुआ कि 76 प्रस आपका 84 कितना होगा तो बच्चा थूड़ा सा बिले सोचेगे जबादे कि कितना होगा अगर आप इस क्वेशन को ऐसे सोचते हैं कि यह नमर कुछ आपका 70 प्लस 6 है और यह आपका 80 प्लस 4 है तो पाहम थोड़ा सा ओरा समझाएगा क्यों लाओगा मुझे पता है 8 7 14 होगा तो अगयर 80 सेमर 2 क्यूे आपका 150 होग और मुझे 6 और आपका 10 होगा अभ इस पूस्itative को आपको इता जादा सोच नहीं क्यों मुझे पता है 7 गलिघक कि यून और फिटिए आपका 550 अगया तो पीछे जीरो भी आ रहा होगा, तो जीरो आ गया तो यह आत्मा होगा, बनी कुट्टी, और आपको बता है कि 6 और 4 होगे 10 तो आपका अंसर केता है मज़िश्ट, एक काम करते हैं, इस क्रेशन तो बढ़ा होगे तो इससे तो छोटा नहीं के छोटा है, और देखते हैं कि बेसिक आपको कैसे करना, अगर मैं आपसे कहता हूँ, 18 प्लस 34, और इस नमबर को अगर आपको देखना तो इससे अगर आप ऐसे लिख दो कि 10 प्लस 8 और 30 प्लस 4 तो यह को सब आपको जादा आसाल लग रहा हो, और इसके पीछे बेसिक बीचर यह है, कौकि हमेसा यह जो आपको नमबर जरो के पीछे आते नमबर झीरो लगी होते है, इन्हें हमेसा बुलाएगा जाता बेस्कॉंट, तो बेस्कॉंटिक के साथ कोई भी कल्कुलेसर करना होता आसान है, क्यों, अगर मैं कहा हो 10 इंटू 3, तो आपको बता है 30, अगर मैं कहा हो 17 इंटू 10 आपको तो थोड़ा सा दिमाग तो लगाना पड़ेगा कि कितना है, यानि कोई भी calculation है, अगर मुझे करना है 700 upon 7, या मुझे करना है 700 upon 10, तो आपको बता है आसाम होगा content क्यों, क्योंकि 1-0 घटके आपका असर आजाएगा, तो यानि calculation हमें अगर करनी है, तो सबसे आसाम होती है आप कि कोई भी आपके application करो, कोई भी आपके application करो, आप माइंड में लेके चलोगे, घिरिद्रे करनी हो सब्सक्त है, आपको का समझने में लगेगा, जैसी है आप से भूले लगे रहे और हमें चीज़ें और आसार इसे फिले होती रहेगी, एक और example देखते है, कि मुझे अगर आपको 48 प्लस 60, अच्छे से समझें किस बाद, मैंने क्या पोड़ा कि इस नंबर को आप देखोंके 40 प्लस 8 और इसे आप देखोंके 10 प्लस 6, यहांनि करी नदे यह आप अपर देखोंगे यहां पर हो क्या रहा है, कि मैं इस score और 1 को add कर रहा हूं, इसके पिछे एक 0 लग प्लस 7 अब मैं समझा और 8 यहां है, 40 तो 50 और 40 रहा है, 60 फ्लेर होगे, इसके बाद हम देखना है, अपिस नंबर को आपको देखोंगे, तो और दिमान कर सोचके देखों, इस 7 अंदम होगे, आपका 80 नहीं कितना होगे, 80 और 4 और 7 आपका 11, तो 80 प्लस 11 कितना होगे, आप तो आपको चीज़े दिखना है आपका 231 प्लस होगे आपका 146 अब समझेंगे बाग अगर मैं 23 और 14 को आपका 37 मुझे पता है एक जीरो और लगा होगा तो यह चुरो और लगातों और 607 मिना होगे 7 तो यह आपको दिखना है तो यह चाहिए अगर आप चाहते हैं इसको मैंड भी करना तो मैंड भी करना को बहुत बड़ी बात हुए अगर मैं के रहा हूं कि मुझे करना है 257 प्लस 137 वान करेंगे निये तो मुझे पता है 255 और 13 कितना हो तो आपका 38380 और 77 आपका 14 तो 380 और 14 कितना होगे आपका 394 तो यानि आपने देखा में इसमें एक डिस्टेंगे लिए बट यह आपको तम तक समझने आएगा कि जनता का आप अपनी ये वाली हमिटना शोड़ो कि 257 और मुझे 157 को एड़ी करना है उसके बाद मैं तरहां 7714 या मैंने 4 निखा और मैंने पहले लिए मुझे पता है 5 कि 8 और 9 और 2 और 1 3 आंसर तो इससे आना सही है बट आपनोग अगर किसी और सी से ऊपर आना चाहते है तो कैसे आओ आप अगर आप यह संचे नहीं चाहते हैं तो अगें हमें पहले हैं कि सीदहा को सत्रेक्स नहीं करें आपको माल्टिप्लाय के जाना है दिवाइड ब्याय सब्सक्राइब करें तो अगर आप चाहता हूं कि कोई भी पॉजटिव नमबर लेना तो बेसिंग आपको यह समझ रहा है कि सब्सक्राइब अगर तो यह만 चाहिए तो जाला हूं करें तो हमकोशना ल 앉ए上 सब्सक्राइब % इसमें दिक्कत के आती है बच्चों को कि जमन करते हैं यह 37 और यह तो छोड़ा हमबर है अगें अब हमें यह आपर है कि जीरो से 7 तो जाना सकता है कि हम कैरी लेते हैं और कैरी लेगी कि आपका कितना हो जाएगा अपर यह तो आगे 63 यह तो बहुत आसान है अगर मुझे आपका 10,000-37 अब इस प्रस्चन आप चोंगा दिक्कता आजए क्यों क्यों कि फिर से यहां से कैरी लोगे तो बहुत सरे बच्चे क्योंकि हमारा मैस करप नहीं है कि वर कि बार्जा हो कि तो इन क्योंटो कर ने नहीं कमा लिए लोगे यह तो इसी वस्ति हमें हो सबसे बड़ी है वह तो कि हमें क्या करना है कि की रास्ट नमंबर को मां बैस करना सबसे पहले मुझे देख रहे हैं कि अब यहां कहले हैं कि मैंने जब लास नंबर को माइनस कर दो 10 से और बाकि जितने भी नंबर अब लिए आपको दिख रहे हैं कि कुछ करने की जरूत नहीं है कि सबसे पहले जो मेरा इसमें पी जो नंबर डिजिट है उसे बराबर करा दो कि जितने आपके नंबर जीरों से इसके इस आपको बता है अगर मैं इस नंबर की बात करा तो बेस पॉनिटी में मेरे नंबर जीरों से चार जबकि यहां पर मेरी जी नंबर डिजिट हो है तो तो एक कांगोरू मैंने इसको पीम चार बनाते है कि जीरो जीरो लगाते है क्योंकि ऐसा करें अगर मैं देख रहो तो मेरे नंबर की नंबर डिजिट बढ़ नी रही है और इसकी वैल्यू नी बढ़ रही है अभी भी यह नंबर 37 है कि अब देखो ली पैसा आपका कितना असा हो गया मेरा नंबर कितना है आपका 0027 अगयर मैंने जब रहा कि इसे मुझे माइनस करना है 10 मैंने सब्सक्राइब तो आपको सोच रहे हैं और दर के देखते हैं जरब कि सपोज मुझे माइनस करना है आपका 10,000-360 नहीं आपको लग सकता है यह होग के बहुत है डिप्रेल सा परश्य किसी बैचे को मैं और किसी बहुत है कि हर किसी मुझे लगएगा तो गलती होने की साथ जादा रहे इससे बैटर के लिए जागो लाए इससे माइनस पर तेंग से जोगी नंबर और जीनो आपको दिख रहे हैं बराबर आपको डिजिल के इसे मैंने माइनस के 10 से आपको सोच नहीं हो तो 10-9 होगी आपका 1,9-6 होगी आपका 3 और 9-3 होगी आपका 6 पॉपांस की तरह भी तो यहने आपको दिख रहे हैं कि कहिना कि वो कहने वाला पंसरी मैंने घटा दी पॉइंट के लिए लुए कि लिए हो ना एक लास्ट इसमें एक्सामबा देखते हैं और समस्ते हैं कि सपोज मुझे आपको करना है कि 1 है यह हो कि आपका 1 है माइनस मुझे करना है 631 पॉइ पॉज़े करना है लास्ट को माइनस करना है 10 से और बाकी जितने इपी नंबर है सब को माइनस करना है 9 तो यह पूइ भी नम्बर आपके पास है तो आप बेस quantity से हराम से मैनस कर सकते हो बिना किसे विपकत को पॉइन के लिए को ठीक है तो यह तो हो कि आपका पहला टास्क क कि मैं बेस क्वांटिटी कैसे करना है इसलिए बता रहा हूं कि यह टॉपिक कुछ आपके आगे का माईंगे तो धीर दरी करके जो हम आइसे लेक्षे में बढ़ेंगे हम कुछ और देखेंगे तो तो आम में बता चलेगा इसके अप्टे कि आप आई हो कि आप यह सब को समझ करना चाहता है अगर आप इससे 19 न न देखेंगे अगर आप इससे 20 कितरा देखते तो क्या हुझे पता है कि 37-20 कितना हो था आप आपका 17 और 17 न हो मोलिक तरह हो गया है तो देखो इस नम्मर को ऐसे विशॉलाइज चाहता है चाहला आप एस इस और पॉजिचन करता है था कि कि या तो इस नमबर को बेस पॉणिटी बेखो तेखो आपकर आपका स्था अगर आप इससा रही uit तो आपको बता है 57-20 कितना होगे 37 और 37-4 कितना होगे 33 तो आपका अंसर सीधर कितना होगे 33 यानि अब आप देखोगी आपके स्क्वेशन को तुरह दिमाग में भी कर सकते हो अगला प्रसन है इसी देखेंगे अगर इस नंबर को अगर मैं इससे सोच हुई न और इस नंबर को अगर मैं देखो आपका 30 प्लस 1 तो मैं कहले देखो आपका 64-30 वो कितना हो जाएगा आपका 34 और 34 में मन अगर एड़ कर दोगा तो आपका आपका अंसर दिक्राएगा 35 क्लियर है बटके आपका अंसर सही होगा आपका नहीं क्यों को एच्छी समझ न क्यों कि यहां क्यों कि आपका 30 प्लस 1 तो होता है जब यह एड़ वाला जब मैंस होगा तो माइनस प्लस का माइनस भी तो होता है तो actual में यह आपका 64-30 होता आपका 34 और 34 में से जब 1 भड़ देगा तो आपका क्यों होता है 33 तरी इसका मतलब इतना है कि आपको यह बेसिक जान देने आपको करना की तो जब भी आप घर के जाएंगे पहले आप इस नंबर को सही लिखेंगे कि 31 क्या होता है माइनस 30 माइनस 1 अगर आप जादा जल्दी करने की सोचोगे तो 30 में आपके दिमां के पहली बार में कहाएंगा 30 ब्रस 1 आप समय 30 तो माइनस करतो होगे बटा वन फिल बात में एड़ करतो कर यह आपका काम को हो जाएगा ठीक है आगे चाहते है सपोज मुसे माइनस करना है आपका 74 माइनस 30 से ठीक है अच्छे समझेंगे सबसे विले देखो इस 37 को देखने कि आपको बस दो तरीक है या तो इसे इंटमस ओफ 30 देख सकते हैं इसे इंटमस ओफ 40 देखतो मैं इंटी को देख रहू को कि जी इसकी पास बेस कॉंटिटी और मैंना आपको बार बार ब तो सबसे बेस करेंगा कि अगर में इसके हास्तों सवाली प्रीस को लेक्व लेकर आँगा अगर मैं इसे ठटी में लेकर चाटा हूं तो मैं इसे कर दो माइनस 30 माइनस 7 क्योंकि आपको आपको कैसी भी देख और बिल्कुस सांथ दिमाग से गरो 74 minus 30 होगे आपका 44 और 44 minus 7 कितना हो जाएगा आपका 37 हाइ यह बो हो जाएगा और अगर आप ऐसे देखो 74 minus 40 हो जाएगा आपका 34 34 and 3 कितना हो जाएगा आपका 36 यानि मैं बस इतना सा कहाओ कि अगर आप इन नमबरों को तोड़ा ऐसे करके देखोगे तो आपको तोड़ा सा ये बैटर समझ में आगे जिसके अंडरस्टाइटिंग किया है जैसे एक क्वेस्टन देखता है यहां पर कि अगर मुझे करना है 84-37 अच्छे समझें इसे अपने माइन के रखना 40 कितना 40 तो 84-40 कितना होगा आपका 44 और फिर आपको 3 एड़ करना पड अगर यह 40 के पास है तो मैंने अपने इससे माइन में तरि लिए कि-40 प्लस 3 प्लस 3 प्लक्क अपको था थाटी सेवर होगा लोगी मुझे पता है कि 97-60 कितना होता है आपका, आपको बता है यह होगा, आपका 30, हाँ या ना, मुझे यह गा, 97-60 30 होगा, बिल्कुल नहीं होता है आपका 37, तो जब आपका 37 हो गया, तो इसके वाद आपको पता है कि आप यहां पर क्या करोगे, आप यहां पर 4 एड करो तो आपको दिखना है कि मुझे यह करना को बहुत मुश्किल नागी है अगर आप भी इसकी बार बार प्रैक्टिस करोगे तो आपकी निभी क्या हो जाएगा बहुता सब्सक्राइब करना है अगर मैं कर आपका 335 माइनस में करना 214 तो अब इस नंबर को कैसी समझने इस मैंनस करना 214 तो आपको दिखना यह को यह सब्सक्राइब करना तो आपको यह समझने है कि जैसे हम साइक्रोजी एड में अपनाते है नंबर को क्या तोड़ने की साइक्रोजी वही आपकर अपना लिए और अगर आप यह बैटर दरीके से करपाऊंगे तो आप तो वैस देखें अभी तक यह है कि अभी चौने यह लेक्शर बताया ने मैंने थोड़ा सा दूसक्त आपको तेज बताना आपका अब यह काम है कि जब आप इसे घर पे देख रहो तो अगें जहांब आपको समझने है आप पॉस करो दो बारा पीछे जाओ फिर पॉस करो क्यांकि आपको यह समझना ज्यादा इमट्रन की हमारे कि हमारा ओंगी आपको डूरी संतर तो अगें उसके लिए आप प्रतेज करें पड़ आपको इससर समझन नहीं नहीं कर पाओ तब तब तर अपर चुन करने का को पहले आपको समझने है कि एक्जांप में कैसे करना कर यह चुंप करना थो तक तक आप पहले तो पहले आपको प्रफ्रेक्ट किजिए उसके बाद आपके पर सब्सक्राइब करना यह जिसे हम कहते हैं मल्टी की कि अब दिंग है कि भूफ सरे बच्चों और इसमें बहुत दिक तख्यों, क्योंकि अब तक मैंने की मैं यह ही सीख्या है, कि 21 इंटू 40 रादर होगा दून है कैसे कर को है पहले आपका 4 बंजा 4, हुआ फर आपका 4 इन पोल दून फिर आएके नियुक्त है, तो जब दक तक तक आपको ज़ादा टाइम लेगी वो एडिसर से ज़ादा लेगा मल्टिप्लाइब पर ज़्यादा फोकस करना तो देखिए एक इसकी वन लाइन अक्रोच हमें कैसे बिल सकती है तो आपका अंसर कितना अगया तो आपने देखाऊगा कि इसको करने मुझे काफी ज़े काफी टाइम लगाए इसको मैं इसके अगर जो है इसमें मेरा टाइम कटिंग बहुत जादा तो यह आप कैसे गरो को एच्छे समझेगे कि अगर मेरे पास भी कोई मेरा दो डिजन का न प्लस आपका हो जाएगा बी इंटू सी और लास्में मुझे करने कि यह वारा जो अगें आपका यह स्कॉलर में इसे आपको मुझे करना तो यहां पर थाओं देना कि जो भी यहां पर मेरे पास जो नमबराव इस्टेप आईगे जितने नमबर आपको अधर नमबर में होगी अगर आपके सेम मुझे करने दू चितनी नमबर भी यहां इसे जो जाएगा कि कहा है कर दो आ पिक यहां के आपको तुछ नहीं थी तो अगर आपको ऐसा के लिए तो अगन तोड़ा और एक्सांपर देखते हैं कि सबस्वाज मुझे करना 37 इंटू 70 अब यह समझेगी इतना सिंपर नहीं क्योंकि यहां पर ऐसा है कि हमेशा आपको डिजिट मिलेगी अभी तोड़ा से इसको और के देखते हैं सबसे में बेस तो क्योंकि अभी दर आपको दिख रहोगा यहां अगर अच्छे से देखेंगे तो यह होगी आपका बींटू टी ठीक है यह होगा आपका एंटू डी प्रसाब का बेंटू सी और यह होगा अगेन आपका कौन सा एंटू सी होगा अब समझेगे सब्सक्राइब कितना होता है मुझे पता ही होता है सब्सक्राइब कि अगर इस नंबर को मैं सिता ऐसे ही लिख दूं कि 32849 तो अगेर आपको आंसर क्या जाए ना सब्सक्राइब करते हों कि सब्सक्राइब करते हों कि सब्सक्राइब करना अच्छे समझेंगे भी मैं करता हो क्यों कि जब भी मैं एंड दरूंगा तो हमेसा यहां पर इनकी लिखेंगा करना है सबसे पहले मैं यहां से लुगा यह दो कितना आ जो हो और इस को मैं ने तो आपको देह रहे हैं तो आपके नमबर प्लेसे वह कितने आनी चाहिए थी पॉइंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् पॉइंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कितना है कि अगर ऑको दिखाए इसकाने कितना होगे तो इसे गुए आपको अबसे होगे तो जितनी आपकोना प्रै्टिस है कितना होगे बृत्रह यह आपको इस तकुरह जादा हो ज़ीक है, दोधी मुझे करना है आपका 67 अब मुझे करना है 17 से एक पर बढ़ी बात निया क्यों, क्यों कि अगर आप देखें हो, 77 सिचा कितना होगे आपका 15 है, अब यहाँ पर भी जब कि एक बच्चा ऐसा उसका बैरेट कपाई कि 7 6 जा 42 और 7 बंचा 7 और 42 जा 49 तो वो सिदा यह लिखेगा तो कितने चलती है आप अपने कर पात तो यह भी आपको पर डिपेंड करता है कि कितना अच्छे सा आप Addison करता है तो इतना यह जाता मुश्किल है कि इसे करते हैं तो यह जाता मुश्किल है कि इसे करते हैं तो यह भी आपका Addison of 2 डिजितम है अब इसके बार देखें कि Addison of 3 डिजितम है तो देखो अभी तक हैं हमने चुँआ मैंट्टिप्लाइ करना मैंने आपको बताया तो अगे लिए आपको अच्छा लगा होगा आपको अभी कराएं इनको मैं आपको बताता हूं कि तोड़ा और आसनी से कैसे हो सकेंगे कि सबसे पहले जो मैंने पैसे लिया था बुलिया था आपको यह कराना बताया था ध्यान दे इन में से छोटा अंबर कौन सा आपको कोटी जिससे आप कमपटे करो अब मैं यह नहीं नहीं इस कोटीव का मैंटिप्लाइं हर नंबर से गढ़ा तो अगर मैंने देखा यहां से अगर मैं आपका कैरी में आ जाएगा तो अगर इसमें आपको जो बेसिक वो के चाहिए कि आपको देखना पड़ेगा आपको टे बनाने चाहिए यहां पर अगर मैंने 21 को नहीं लिया क्योंकि 21 kणि 24 यह सकता आपको जादा आसान ना लगे तो यह आपको देखना कि आपको जो है कमपटेबल इसके साथ हो चॉँकि मेरा हमें आपको टाइन को करना उसके उसको यह नहीं कट करना उससे घंटाणा तो आप जितना आसानि की सब्सक्राइब फिर मुझे पता है 1770 इतना होता है 119 और 1760 इतना होता है 102 मुझे पता है यह जैगा 9 और 102 और 113 तो आपका असरा रहोगा 1120 तो आपने देखा कि यह क्वेशन कितने असानिस हो गया फिर चलते हैं आपका चौथी एक्वेशाम्पन की तरह कि जो मैंने आपको बता है 42 इंट आपका 32 अब आपको लगेगा यह इसका डेवल तो आता नहीं पढ़ चाता सोचना नहीं क्यों अगर मैं 34 यह किसी को भी लेक आपको आपको दिख रहा हूद अब यह इंपोर्टेंट है कि मैं आपको यह सिखा रहा हूं यह विए शखा रहा हूं कि की कारते कि कारते हैं कि कैसे कारते ज़्यकन को ज़्यादा आट्राइस दे फ head बनाना है अगर है यह बनाना है अगरते बनाना के बाता स्व्यवू zejंगे थे design क करें म। अब जो next जो हम करेंगे वो करेंगे 3 विजिट के नंबर का multiple आप यह जो हमरे पास start है इसमें हम देखेंगे कि कैसे multiply करना है 3 विजिट के नंबर का तो जैसे मैंने आपको multiplication कफर बताया था क्रॉस वाला कि जहां पर हमके लेते हैं तो सबसे पहले हम यह आपने जन्राइज एस्प्रेशन लेंगे और उसकी मदद से देखेंगे कि कैसे होगा सबसे पहले मैं यहां पर लेता हूं आपका सबसे नंबर आपका ABC और उसका मुझे multiply करना किसे आपका DEF के सब तो क्योंकि अगर आपको यह पता होगा तो यह क्या हो चाहिए जन्राइज एक्सप्रेशन यहां पर ABC यानि कोई भी होसकता है जैसे आपका 130 और आपका DEF भी होसकता है जैसे 230 आपको दिख रहे हैं कि यह नंबर इसी की फॉम है तो पहले आपके जन्राइस एक्सप्रेश चेशे जन्राइस एक खड़ाबर कितना जाएगा पांच यहां पर आपकी नंबर अपर आपके नंबर अपर आप समझते हैं सबसे पहले में करूंबा इन जोंगा मैं यह आपका हो जाएगा सी इंटू एंटू एंटू फ्लेर हो कि उसके बाद आपका इस वाले कॉलम में इसके साथ इसके साथ इसके साथ इसके साथ इसके सबस्क्राइब और इन को पर दोगा देट अपका चाहिए अगर आपको समझ आगे तो अगर समझ नहीं आघा करो कि यह मैंने कैसे कि अगर आपको इतना समझा जाए तो आपको करना मुझे पॉइंट लिए अब चलते हैं एक आपके एक्जाम्पल में इसी को लेता हूँ तो मैंने आपका लिए 1-1-3-2-3-1 अच्छे सबसे मिलें मैं करूँगा आपका 3-1 यहां मैं लिखते हैं आपका 3-1 पहले मैं ऐसी लिख रहा हूँ अभी स्क्रीड ही पहले आपको समझे तो फिर मैं करूँगा 1-1 प्लस 3-3 तो यहोग आपका 1-1 प्लस आपका 3-3 ठीक है द चलते हैं आपके इस वाजने तो यह होगे आपका 1-2-3 प्लस आपका 2-1 तो यह होगे 2-1 और लास्ने हम चलते हैं आपका 1-2-2 याई 2-1 कुछ भी बूस्त तो सबस्क्राइब आपको बेसिक दिख रहे कि नमबर आप प्रेसिस कितने हैं 5 जो मैंने आपको स्टाइब बता और 6 और 6 और 10 तो यह होगे आपका 10 फिर चलते हैं इदर 3 बंजा होगे 3 और 2 बंजा होगे 2 और 3 और 2 ओगी आपका 5 और इदर हो जाएगा पर पॉन्किलर होने की नहीं होना अब जब मैं एड करूंगा तो एड करने का वही तरिका योई डिजिट को लेगे तो सबस्क्रा यहां पर यहां पर A.P. 자, तो सीधा यहां नीचे आ जाएगा यहां से ने तो इरा क्यों होनी है UNSERD ऑर 2 और आंसर 004. तो आपको दिखाओ भाई असर भी आपके जब यहां पर आपका बन लाइजर अप्रोच है मैं तुछ कर नहीं रहा हूं और यह जो मुझे टाइम लगाई इसलिए लगाए क्योंकि मैं आपको बतर अब हो सकता है कि इसको तो मैं अपने वाले मैचक से ज्यादा असनी से कर भ यह होगी आपका 310 यह होगी आपका 325 यह होगी आपका 2 आपको दिख रहा है कितना असालिस हो तो मुझे कुछ में करना ही है तो यानि आप इतने बड़े नंबर को भी वन लाइन अप्रोच में लेकर आ सकता है तो यह बहुत बड़ी बात है लिए फिट चलते हैं आपका 8181 blev今日はラइने चैलेगे 4 x 1 7 x 3 यह एड करांगे तो यानि 4 x 4 पलस 7 x 3 एट बड़े बाद चलेगा बाले बात बाता rib 121 से 7 x 1 से यह हो जाएगा और 2 आपका टू इंटु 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 इन लुटक्स तो यह ओगे इक लिए हो रहा है अगर चाहिए चाहिए जिलाओ 25 फिदर चलते हैं तो यहां से मेरा आजाए लागत यहां से राजा है यहां से मेरा आजाए लागत आपका इधर पैरिक में चला जाएगा और 21 तो वह प्र 23 तो यहां से में लेगा 3 तो आपका केरी में चला जाएगा और 10 वह प्र 12 यहां से में लिख दूँगा 3 तो मेरा अंसर कितना आगया 3 2 3 5 से तो आई हो कि आपको क्लियर होगी ओगा ठीक है फिर चलता है आगे अब सबस्क्राइब कर देखना है कि suppose मैं तोड़े आपका नमब लेता हूँ 169 और यहां बार में लेता हूँ 120 ठीक है clear अब मैं इसे बार बार ऐसे नहीं करें आपको थोड़ा सा मेंटर के लिख में लिख आना क्योंकि आप टाइम लगाने स्टार्टिंग में सही है बट अगर आप चातो एक्जाम भी चल्दी चलना तो मुझे तोड़ा मेंटर भी जाना पड़ेगा तो अगे नाइन पूजा होगे आपका 36 यह से जली को 36 नाइन पूजा होगे एटी और शिक्स वोड़ा होगे आपका 24 और 24 एटी नौक का होगे तो कितने जल्दी आप एडिसन कर पार हो जो मैंने आपको सिखाया था उदेवों यहां आपका मेंटर करें ठीके फिर चलते हैं आगे पूर बंजा होगे पूर नाइन बंजा होगे और यह कितना होगे थाटी और ट्वैल कितना है आपका 25 तो चलते हैं आपके शिक्स और इस प्रफिर आपका 5 यह वागे प्रफिर आपका 9 यह व्याए अब कितना आएकर 295 तो आनके लिए रहे कि यह नहीं आपको दिखा कि अब मैं कुछ के एडिनी कर रहा हूँ क्यों तो जितना प्रैक्टिस करोगे उतना प्रैक्टिस करोगे उतना प्रैक्टिस लेड़े कि ठीक है अब यह प्रैक्टिस कर सकता हूं कि क्या में प्रैक्टिस कर सकता हूं कि अप्रैक्टिस था तो फॉर्टी सेवन इन्टू आपा तो तो देखो यह कुछ नहीं अगर आप इस दमगर को अगर आप इस सोच पाओगे कि आप 131 का मैं कर सकते हो कि अगर आप 7 में कर सकते हो ज्यादा आपका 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 तो मुझे पता है 61 कि तो यह होगी आपका 123 तो यह होगी आपका 323 तो यह कितना आपको दिख रहोगा यह नुम्हें पूसरी तो बैस देखे हैं अभी तो कम ने कैसी का मैंना प्रीस कर सकते हैं तो काहिना के बूह सोच लेकिने आपको थोड़ा सा एडिसन फिर आना चाहिए कि अगर आप चाता हुगा है तो कि इतना तरका आप आप यही तो देख रहे हैं कि तीन डिजिट ने के आपको प्रैक्टिस है तो प्रैक्टिस आप यह उसकी बेश्य बेंड करेंगा कि आप कितने आप असनी से घरबात हो ठीक है अब तो और इसके अप्रिकेस ने अभी सबसे पहले आपके सब्सक्राइब कर दो तो नहीं बना सकते हैं अगर आपके सब्सक्राइब कर दो अगर आपके सब्सक्राइब अगर अगर आपके सब्सक्राइब और यहां से आगे आपका वन पूचा होगा तो यह दो जीरो गटाई आपको फिर आपके सब्सक्राइब इसको कि और तो इसको किसी और तो निकिसी नसे बिल्कुल कर सकता हो अगर आप इसे वही दिमाना लगाओ कि 147 का मुझे मैंटिप्लाइब करना है 23 में इसमें ज्यादा सोच नहीं किया आपको अगिन इस नंबर को हर किसी में मैंटिप्लाइब करते हो आप देखो समझो कैसे आपका 46 का डबल होता है आपका 92 तो यह होगे आपका 92 और 23 बन जाओगे आपका 23 वन क्लिए हो रहे कि नहीं हो ना अगे यहां से क्या आपका 1 फिर मुझे एड करना है आपका 16 अब इसे कैसे करोगा होगी है इससे प्रेक्टिस का खेल है फ्रेक्टिस का और दो तिन में स्सेटर की क्रिविष्यू समझ नहीं कराता हूं आप 2 कि सभूर में क्वास प्र禰स अब इसमें क्यों कर रहा हूँ कि मुझे बता है 48 जा होता है 32 तो 14 x 8 होगे आपका 320 और 8 4 जा होगे मेरा 32 और 320 के 32 कितना होगे मेरा 352 तो यह आपको देख रहा हूँ का मैंने कुछ भी नहीं किया इसमें अगी में आपको यही सिरा करना है यह को इसके उपर बात में आप कैसे करते हो कि इसके उपर बात कितना है कर पाते हो बांट लेकी नोगा ठीक है तो आपका 73 x 40 ठीक है प्लेर होगे है या तो आप इस नंबर को ऐसे देखो 70 plus 3 x 40 डान जोड़ना है तो अगर आप कैसे करो कि सबसे पहले है आप जोड़ना है तो अगर आप साथ में क्या दो तो अगर आप साथ में दो जोड़ना कितना आपका 900 और तीस में आप इस नंबर को ऐसे लिख सकते हो कैसे आप इसे लिख सकते हैं 70 plus 3 x 14 ऐसा में क्यों करो कि मुझे पता है 14 समझा होता है 98 यह तो होगी आपका हजार हो जाएगा तो इस नंबर को मैंने कैसे जिखते हैं आपका 20 प्रेक्टिस बार और नहीं करो क्योंकि जब प्रेक्टिस करने करना चाहाँ का तो इस नंबर को अगर इस गमबर को मैं होगी आपको 91 एक 0 ही तो लगा नहीं वांगी आपका साथ कितना होंगे 917 तो आगे नांसराज है तो आपको देहरें मुश्किल कुछ नहीं है पट यह डिपेंड करता है आप कितना एपिसेंट्री इन चीज़ों को कन्वे कर पाता हो कैसे समझ पाते हैं ठीक है तो यह होगी आपका बेसी कॉल्टिप्लिकेशन